हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा दस की गणित की प्रश्नावली 12.2 के जो बचे हुए प्रश्न थे प्यारे बच्चों, आज हम उन्हीं सभी प्रश्नों का सॉल्व करेंगे प्यारे बच्चों। तो चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं बिना आपके टाइम को गंवाए हुए। चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा प्यारे बच्चों। चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आपके स्क्रीन पे सतवां नंबर प्रश्न दिखाई पड़ रहा होगा प्यारे बच्चों। छह नंबर तक के सभी प्रश्नों को हमने इससे पिछले वाले वीडियो में सॉल्व करके रखा है, यदि आपने नहीं देखा है तो वो जाके तुरंत देखिएगा प्यारे बच्चों। आइए हम आज बात करेंगे प्रश्न नंबर सात की। क्या कह रहा है, बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त, बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त की कोई की कोई जीवा केंद्र पर एक सौ बीस अंश का कोण अंतरित करती है। ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चों, क्या कह रहा है कि ये कोई गोला है, ये कोई गोला है जिसकी जो त्रिज्या है वो कितनी है, बारह, जिसकी त्रिज्या कितनी है प्यारे बच्चों, बारह, मतलब बारह सेंटीमीटर त्रिज्या का कोई गोला है। ठीक, ध्यान समझिए। आगे क्या कह रहा है कि इसकी कोई जीवा केंद्र पर एक सौ बीस अंश का कोण अंतरित करती है, यानी मान लेते हैं ये कोई जीवा होगी जो कि यहां से यहां तक मिला दी, तो ये कोई जीवा हो गई ए और बी, जो कि केंद्र पर एक सौ बीस अंश का कोण अंतरित करती है, ये एक सौ बीस अंश का कोण अंतरित करती है। तो कह रहा है संगत वृत्त खंड, यानी ये वृत्त का ये वाला जो खंड है इसी का क्षेत्रफल ज्ञात करना प्यारे बच्चों। बहुत ही आसान तरीके से हम लोग फार्मूला इसको लगाएंगे, ध्यान से देखिएगा। बस क्या करा, संगत वृत्त खंड का क्षेत्रफल, संगत वृत्त खंड का क्षेत्रफल। मैंने भैया इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले ही फार्मूला बताया है। संगत वृत्तखंड का जो क्षेत्रफल का फार्मूला होता है वो होता है थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर माइनस एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा होता है। एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा होता है। ध्यान से देखना, इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में आर स्क्वायर कॉमन है, तो आपके पास क्या बचेगा, थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे क्या बचेगा, पाई बचेगा, माइनस एक बटे दो साइन थीटा बचेगा, यही चीज बचेगा भैया। अब ध्यान से, आर का मान कितना है प्यारे बच्चों, बारह गुने बारह हो जाएगा बराबर थीटा का मान, थीटा कितना है एक सौ बीस अंश है, और फिर ये तीन सौ साठ हो जाएगा। पाई का मान कितना रख देते हैं, पाई का मान आपके प्रश्न में अगर तीन दशमलव एक चार कहा होगा तो वो रखिए, नहीं तो आपको जो कह रहा है वो रख दीजिए। तो शायद पाई का मान तीन दशमलव एक चार रखने के लिए बोला है वो, पाई का मान तीन दशमलव एक चार, तो पाई का मान तीन दशमलव एक चार गुणित ये माइनस एक बटे दो साइन थीटा, तो थीटा के स्थान पे यहाँ कितना है भैया एक सौ बीस अंश, कितना है एक सौ बीस अंश। चलिए ध्यान से देखिएगा, अब बारह का गुना बारह करेंगे तो एक सौ चौवालीस आएगा, यहां से जीरो काटेंगे जीरो, बारह तिहाई छत्तीस, यानी एक बटे तीन गुणे तीन दशमलव एक चार माइनस एक बटे दो साइन 120 अंश का जो मान होता है प्यारे बच्चों वो होता है साइन 120 अंश का मान, साइन 90 प्लस 30 कर देंगे तो हमको मिल जाएगा। और साइन 120 अंश का जो मान होगा प्यारे बच्चों वो कितना होता वो ध्यान देना आपको। साइन 120 अंश का जो मान होता है वो होता है अंडर रूट तीन बटे दो। कितना होता है? अंडर रूट तीन बटे दो। तो साइन 120 अंश का मान हो जाएगा अंडर रूट तीन बटे दो। ध्यान से देखिएगा। अब हम क्या करते हैं, 144 ठीक यहाँ गुणा कर देंगे तो तीन दशमलव एक चार बटे कितना तीन माइनस अंडर रूट तीन का गुणा एक से करेंगे तो अंडर रूट तीन, दो दूना कितना आ जाएगा चार। अंडर रूट तीन का मान हम जानते हैं प्यारे बच्चों एक सौ चौवालीस, ये तीन दशमलव एक चार बटे तीन माइनस इसका मान होता है एक दशमलव सात तीन दो बटे कितना हो जाएगा चार। अब इन सबको हम क्या करेंगे, हल कर देंगे। इनमें तीन का भाग देंगे, इनमें चार का भाग देंगे प्यारे बच्चों, और हल कर देते हैं। तो हल करने के बाद आपका उत्तर कितना आएगा वो ध्यान दीजिएगा। अब से इनका हम गुणा करेंगे, लसा पलेंगे, इनका गुणा यहां करेंगे तो बारह दशमलव पांच छह आएगा, इनका गुणा यहां करेंगे तो आएगा पांच दशमलव एक नौ। कितना आएगा पांच दशमलव एक नौ, और चार तीन कितना आ जाएगा बारह। ध्यान से देखिए ये आ गया एक सौ चौवालीस, बारह के बारह, बारह ब्रह्म में एक सौ चौवालीस, इनमें से ये घटा दीजिए और बारह का गुणा कर देंगे, इनमें से ये घटाएंगे तो सात दशमलव तीन सात आएगा। कितना आएगा प्यारे बच्चों सात दशमलव तीन सात। कितना आ जाएगा बारह गुणे सात दशमलव तीन सात, तो गुणा कर देंगे तो लास्ट रिजल्ट जो आएगा अट्ठासी दशमलव चार चार सेमी स्क्वायर। तो क्या पूछ रहा था, संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल कितना आएगा प्यारे बच्चों अट्ठासी दशमलव चार चार सेंटीमीटर वर्ग आएगा। कितना आएगा अट्ठासी दशमलव चार चार सेंटीमीटर। क्या करना था आपको, कुछ भी नहीं करना था। बारह सेंटीमीटर त्रिज्या का कोई वृत्त था और उसके जीवा के द्वारा 120 अंश का कोण अंतरित हो रहा था, तो थीटा आपको 120 दे के रखा था। इतनी बात आप समझे, थीटा आपको 120 दिया था। अब हमको कह रहा था इस संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल, तो ये वृत्तखंड का क्षेत्रफल कैसे आता, पहले तो हम त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालते, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल में से ये वाला चीज पोर्शन घटा देते तो हमको आराम से मिल जाता प्यारे बच्चों। यही सारा चीज आपका यहाँ पर आता है। ठीक, अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर आठ का। अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर आठ का। गाइज आठवां सवाल आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाले एक वर्गाकार घास के मैदान में एक कोने पे लगे खूंटे पर एक घोड़ा पांच मीटर लंबी रस्सी से बंधा है, तो ज्ञात कीजिए कि मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना जहां घोड़ा घास चढ़ सकता है। यानी कह रहा है प्यारे बच्चों कि ये वर्गाकार मैदान है, ये वर्गाकार क्या है, मैदान है, और यहां से आगे बोल रहे हैं कि यहां से एक कोने से पांच मीटर लंबी रस्सी लगी है और पांच मीटर लंबी रस्सी से ये घोड़ा बंधा है और ये घोड़ा कितना घास चढ़ सकता है प्यारे बच्चों, तो सोचिए यहां से लेके यहां तक चलेगा, यहां से लेके यहां तक, मतलब वो घोड़ा पांच मीटर लंबी रस्सी के द्वारा इतना दूर तक घास चढ़ सकता है। इसी का क्षेत्रफल निकालना है, तो इसी का क्षेत्रफल हम बिल्कुल आराम से ज्ञात करेंगे प्यारे बच्चों, बहुत ही आसान से ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न, पांच मीटर लंबी रस्सी से बंधे घोड़े के द्वारा बंधे घोड़े के द्वारा चरे गए चरे गए मैदान का क्षेत्रफल बराबर त्रिज्यखंड ओ ए बी का क्षेत्रफल, त्रिज्यखंड ओ ए बी का क्षेत्रफल। फार्मूला होता है थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर। थीटा का मान यहाँ कितना है प्यारे बच्चों, नब्बे, तो नब्बे बटे तीन सौ साठ। पाई का मान बाईस बटे सात है या तीन दशमलव एक चार, चलिए तीन दशमलव एक चार ही रख देते हैं। और आर कितना है, पांच, तो पांच गुणे पांच हो जाएगा। ध्यान से देखिए, जीरो से काटेंगे, नौ एक के नौ, नौ चौके छत्तीस, तो यहाँ एक बटे चार गुणे तीन दशमलव एक चार गुणे पच्चीस आएगा। ठीक, अब गुणा कर दीजिए, सबका गुणा करके प्यारे बच्चों हम जब भाग दे देंगे तो भाग देने के बाद हमारा उत्तर आएगा उन्नीस दशमलव छह दो पाँच, उन्नीस दशमलव छह दो पाँच सेंटीमीटर वर्ग। ये आएगा जब घोड़ा पांच मीटर लंबी रस्सी से बंधा है तब। अब क्या करा दूसरे पोर्शन में, सेकेंड पोर्शन में आपसे कह रहा है कि यदि जो घोड़ा है उसकी पांच मीटर लंबी रस्सी के स्थान पे दस मीटर लंबी रस्सी लगा दे तो तो घोड़ा कितना घास चरेगा, या हम कह दें पूछ रहा है कि घोड़ा कितना ज्यादा क्षेत्रफल घास चर लेगा या कितनी क्षेत्रफल की वृद्धि हो जाएगी। प्यारे बच्चों यानी यहाँ कह रहा है कि इस बार पांच मीटर नहीं, इस बार बोल रहा है कि अगर हम दस मीटर लंबी रस्सी लगा दें तो घोड़ा कितना ज्यादा क्षेत्र क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हो जाएगी। तो क्षेत्रफल में वृद्धि कितनी हो जाएगी प्यारे बच्चों, यही ना, इतना ही क्षेत्रफल की वृद्धि हुई, पहले तो क्षेत्रफल इतना था ही, अब वृद्धि कितना हुआ, ये वाला क्षेत्रफल हुआ, क्योंकि अब रस्सी दस मीटर लंबी हो गई, तो दस मीटर लंबी रस्सी हुई तो कितने क्षेत्रफल की वृद्धि हुई। तो पहले हम ये क्षेत्रफल निकालेंगे, इतने में से ये वाला घटा देंगे तो हमको ये मिल जाएगा। तो यही चीज लिखेंगे प्यारे बच्चों। क्या दूसरा, यदि रस्सी की लंबाई, यदि रस्सी की लंबाई पाँच मीटर के ब, के बजाय पाँच मीटर के बजाय दस मीटर हो, दस मीटर हो तो तो चरे गए चरे गए क्षेत्रफल में वृद्धि, चरे गए क्षेत्रफल में वृद्धि क्या हो जाएगा, वृद्धि बराबर क्या हो जाएगा भैया, ध्यान से ये वाला पहला दस मीटर त्रिज्या खंड वाले क्षेत्रफल का तो क्या हो जाएगा, वृद्धि क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा भैया, वृद्धि हो जाएगा पहला ये वाला क्षेत्रफल, तो क्या हो जाएगा पाई सॉरी थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर माइनस कितना ये उन्नीस दशमलव छह दो पाँच। चलिए थीटा का मान कितना नब्बे बटे तीन सौ साठ, पाई का मान तीन दशमलव एक चार, आर का मान दस गुणे दस, ठीक, माइनस उन्नीस दशमलव छह दो पाँच। ध्यान से देखिए, अब पॉइंट ये काटेंगे बटे सौ लग जाएगा, ये जीरो से ये पूरा कट जाएगा, ठीक, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, नौ के नौ, नौ चौके छत्तीस, तो ये एक बटे चार आ जाएगा, गुणे यहाँ तीन सौ चौदह आ जाएगा, माइनस उन्नीस दशमलव छः दो पाँच। तीन सौ चौदह में चार का क्या कर देते हैं, भाग दे देते हैं, तो भाग देने के बाद क्या आएगा प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा क्या आएगा, मिला जुला के आप इनको हल करेंगे, इनका आएगा अठहत्तर दशमलव पाँच, गुणा भाग करने के बाद अठहत्तर दशमलव पाँच, ठीक, सेम। अब ये कितना उन्नीस दशमलव छः दो पाँच घटा देंगे, तो इनको घटाएंगे तो घटाने के बाद पूरा उत्तर आ जाएगा अट्ठावन दशमलव आठ सात पाँच, अट्ठावन दशमलव आठ सात पाँच सेमी वर्ग। ये रहा प्यारे बच्चों, जब आप 10 मीटर लंबी रस्सी लगा देंगे, 5 मीटर के बजाय जब 10 मीटर लंबी रस्सी लगाएंगे तब जो क्षेत्रफल में वृद्धि होगा वो अट्ठावन दशमलव आठ सात पाँच सेंटीमीटर आएगा। सॉरी, आपने सभी जगह सेंटीमीटर नहीं मीटर है, तो मीटर का वर्ग होगा, तो ध्यान से देखिएगा जहां भी होगा यहाँ मीटर होगा, ठीक। तो इस प्रकार आपका होगा। तो ये रहा सातवां, वो रहा आठवां। ये सभी सवाल प्यारे बच्चों आपके एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट के रूप में पूछे जाते हैं, तो आप ध्यान से समझिएगा और आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए। फिर हम बातें करेंगे प्रश्न नंबर नौवें और दसवें की। अब हम बातें करेंगे प्यारे बच्चों प्रश्न नंबर नौ का, जो कि आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कह रहा है कि एक वृत्ताकार ब्रोच को चांदी के तार से बनाया गया है जिसका व्यास 35 mm है, यानी जो व्यास है वो कितना दिया गया है प्यारे बच्चों, 35 mm, मतलब मिलीमीटर। अब बताओ व्यास इतना है तो त्रिज्या कितना होगा, त्रिज्या होगा व्यास बटे दो। क्या होगा, व्यास बटे दो। व्यास कितना है 35 बटे कितना हो जाएगा दो, तो ये मिलीमीटर में आ जाएगा। आगे समझिए, तार के, तार को वृत्त के पांच व्यासों को बनाने में प्रयुक्त किया गया है। जो ये चांदी का तार है वो चांदी के तार को वृत्त का पांच व्यास बनाने में, एक व्यास, दो व्यास, ठीक, फिर उसके बाद तीन व्यास, फिर उसके बाद चार व्यास, फिर उसके बाद ये आपका एक और व्यास कहीं बना लीजिएगा, ये आपका पांच व्यास। ये पांच व्यास बनाने में चांदी के तार का उपयोग किया गया है। ये आपका पहला व्यास है, ये आपका दूसरा, ये आपका तीसरा, ये आपका चौथा, ये आपका पांचवा। पांच व्यास बनाने में भी चांदी के तार का उपयोग किया गया। आगे करा है, और जो उसे बराबर दस खंडों में बांटते हैं, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको यहाँ चित्र में दिखाई पड़ रहा है। सबसे पहला पूछा है कुल वांछित चांदी के तार की लंबाई। सबसे पहला पूछा है कुल वांछित चांदी के तार की क्या लंबाई पूछा है। आगे साथ में ब्रोच के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पूछा है। ब्रोच के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्या पूछा है, क्षेत्रफल। तो बिल्कुल आसान तरीके से हम निकाल लेंगे। सबसे पहले सोचो क्या पूछा है कि आपसे पूछ रहा है कि कुल चांदी के तार की लंबाई। सबसे पहला कुल वांछित मतलब कुल लगे, कुल लगे चांदी के तार की लंबाई, चांदी के तार की लंबाई। तो कुल लगे चांदी के तार की जो लंबाई का व्यंजक होगा वो क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। कुल चांदी के तार की लंबाई में क्या होगा, पांच ठो तो व्यास है, तो पांच गुणे वृत्ताकार व्यास की लंबाई, वृत्ताकार व्यास का परि व्यास, वृत्ताकार व्यास प्लस, प्लस कहाँ लगा है, ये वृत्त की परिधि में लगी है। किसमें लगी है, वृत्त की परिधि। तो वृत्त की परिधि क्या भैया, वृत्त की परिधि, ध्यान से देखिएगा। आइए अब पांच गुणे वृत्ताकार व्यास, व्यास क्या है, व्यास कितना है, पैंतीस है, कितना है, पैंतीस एम एम आ जाएगा। प्लस वृत्त की परिधि टू पाई आर, पांच का गुणा पैंतीस करें, पांच पचे पच्चीस, पांच तीन पंद्रह, दो सत्रह, एक सौ पचहत्तर एम एम आ जाएगा। और प्लस टू पाई का मान बाईस बटे सात, और आर, आर कितना है, पैंतीस बटे दो है, पैंतीस बटे दो, दो से दो कैंसिल, सात पचे पैंतीस, तो बाईस पंचे एक सौ दस, तो एक सौ पचहत्तर एम एम और प्लस एक सौ दस एम एम ना, तो जोड़ दीजिए, इनको जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, एक सौ पचहत्तर और दस जोड़ दीजिए तो दो सौ पचासी, दो सौ पचासी एम एम आएगा। कुल वांछित चांदी के तार की लंबाई दो सौ पचासी एम एम मिलेगा। और उसी में सेकंड पोर्शन में आपसे क्या पूछा है कि एक खंड का क्षेत्रफल बताइए, किसी भी एक खंड का क्षेत्रफल, यहाँ ये किसी भी एक खंड का क्षेत्रफल बताना है। तो प्यारे बच्चों बिल्कुल आसान तरीके से हम बताएंगे। देखिए वृत्त के प्रत्येक खंड का क्षेत्रफल, वृत्त के प्रत्येक खंड का क्षेत्रफल। तो ध्यान से, एक खंड तो पूरा कितना एंगल बनता है 360, एक चक्कर में 360 कितने भाग हुए 10, तो 360 बटे क्या कर देंगे 10 कर देंगे ना, तो कितना आ जाएगा 36। एक खंड का जो एंगल होगा वो 36 डिग्री होगा। तो चलिए थीटा बटे 360 पाई आर स्क्वायर, थीटा का मान कितना है 36 बटे 360, पाई का मान बाईस बटे सात, आर, आर कितना है प्यारे बच्चों वहां लिखा गया है पैंतीस बटे दो, तो पैंतीस बटे दो गुने पैंतीस बटे दो, यही आपको केवल ढूंढना था 36 कैसे आया। जैसे टोटल एंगल 360 होता है उसमें 10 भाग हुए तो 360 में 10 का बंटवारा कर देंगे तो 36 आ जाता है। छत्तीस के छत्तीस, छत्तीस दहमा तीन सौ साठ, सात पचे पैंतीस, ठीक, पाँच के पाँच, पाँच दूनी दस, दो एक के दो, ग्यारह दूनी बाईस, ठीक। तो ऊपर बचा ग्यारह गुणे पैंतीस, ग्यारह गुणे पैंतीस बटे दो, तो गुणा कर दीजिए, गुणा करेंगे तो ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह तीन तैंतीस, तैंतीस पाँच अड़तीस, तीन सौ पचासी बटे दो, ये आएगा प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका नौवां नंबर भी कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर हम बातें करेंगे प्रश्न नंबर 10 की। प्रश्न नंबर 10 क्या कर रहा है प्यारे बच्चों, एक छतरी है और छतरी में कितने ताने लगे हैं, 8 ताने लगे हुए हैं, 8 ताने लगे हुए हैं प्यारे बच्चों, ध्यान से समझिएगा। देखिए थोड़ा सा हम लोग कलाकारी में कमजोर, ये कोई आपका क्या हो गया, छतरी हो गया, ये छतरी का एक ताना हो गया, ठीक। फिर उसके बाद ये कोई आपका क्या हो गया, दूसरा ताना हो गया, फिर उसके बाद ये कोई आपका तीसरा ताना हो गया, और ये आपका चार, चार ताने इधर है और चार ठो क्या होगा, पीछे होगा, ठीक। ये 8 ताने किसी छतरी में लगे हुए हैं, ये हो गई छतरी, ठीक। अब क्या कह रहा है, 8 ताने लगे हैं जो बराबर दूरी पे लगी हुई है। छतरी की 45 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक सपाट वृत्त मानते हुए, छतरी को 45 सेंटीमीटर की एक त्रिज्या मानते हुए, मतलब त्रिज्या दे दी गई है, त्रिज्या कितनी है 45 सेंटीमीटर, कितना है 45 सेंटीमीटर है ना। इसकी दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल बताइए। तो ध्यान से देखिएगा, क्रमागत दो ताने मतलब एक ताना ये हो गया और एक ताना ये हो गया, इन दो तानों के बीच का जो है एरिया बताना है, क्रमागत किन्हीं दो तानों के बीच का जो है एरिया बताना है। बिल्कुल हम निकाल लेंगे, तो लिखेंगे छतरी के छतरी के क्रमागत, छतरी के क्रमागत दो तानों के बीच का क्षेत्रफल, दो तानों के बीच का क्षेत्रफल का फार्मूला होगा थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर। अब थीटा कितना होगा प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा, पूरा एंगल 360 का होता है, कितने हैं, आठ हैं, तो तीन सौ साठ में हम आठ का भाग देंगे तो आठ चौके बत्तीस बचा चार आठ पंचे चालीस, तो कितने का एंगल बना, 45 डिग्री का। तो थीटा कितना है, पैंतालीस बटे तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बटे सात, आर आर कितना है, 45 है, तो 45 गुणे क्या हो जाएगा, 45। ध्यान से देखिए, यहां देखिए क्या करेंगे, इनको कैंसिल करेंगे, तो कैंसिल कैसे होगा, 45 कितनी बार जाएगा, लगभग लगभग आठ बार, तो 45 के 45 अट्ठे तीन सौ साठ हो गए, ठीक, ग्यारह दूनी बाईस, चार दूनी आठ हो गए, अब नहीं कटेंगे आपके पास, तो 45 गुणे पैंतालीस कर लीजिए और चार सते अट्ठाईस, तो जो आएगा वो आपका उत्तर हो जाएगा। प्यारे बच्चों 45 गुणे पैंतालीस करेंगे तो 45 गुणे जब 45 हम करेंगे तो बाईस बा, बाईस दो सौ पचहत्तर आएगा, बाईस दो सौ पचहत्तर बटे अट्ठाईस, भाग दे देते हैं तो या तो आप यहीं पर छोड़ दीजिए, भाग देंगे तो भी आपका उत्तर आएगा, आप यहीं पर छोड़ देंगे तो भी आपका सही है। तो दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल आएगा बाईस दो सौ पचहत्तर बटे कितना आएगा, अट्ठाईस आएगा। ये रहा आपका दसवां नंबर। इसी के नुमा ग्यारह नंबर भी है। ग्यारह नंबर क्या करा, ध्यान से देखिएगा क्या करा है, किसी कार के दो वाइपर हैं, किसी कार के दो वाइपर। अब हम आपको बता देना चाहते हैं प्यारे बच्चों, जो वाइपर होता है कुछ वो इस नुमा होता है, ठीक, ये एक वाइपर हो गया। अगला कार के दो वाइपर है ना, तो कार का जो दूसरा वाइपर है वो ऐसे कुछ है, ठीक। कार के दो वाइपर हैं, परस्पर कभी आच्छादित नहीं होते, मतलब परस्पर कभी एक दूसरे से मिलते नहीं। प्रत्येक वाइपर पत्ती की लंबाई 25 सेंटीमीटर, यानी ये 25 सेंटीमीटर है, ये भी 25 सेंटीमीटर है ना। आगे करा है कि भाई 115 डिग्री के कोण तक घूमते हैं, यानी 115 डिग्री कोण यहाँ भी है, 115 डिग्री यहाँ भी है ना। आगे करा तो पत्ती के प्रत्येक बाहर, मतलब पत्ती के प्रत्येक बाहर बराबर कितना क्षेत्रफल साफ होगा, तो ये क्षेत्रफल आपको बताना है कि कितना क्षेत्रफल साफ होगा। तो बिल्कुल आ, बिल्कुल आसान सा ये एक त्रिज्यखंड नुमा है, तो बिल्कुल हम निकाल लेंगे। क्या लिखेंगे, दो वाइपरों के द्वारा, दो वाइपरों के द्वारा साफ किए, साफ हुए क्षेत्रफल, साफ हुए क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, दो गुणे थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर। दो गुणे थीटा का मान कितना है, एक सौ पंद्रह है बटे तीन सौ साठ गुणे पाई का मान बाईस बटे सात, आर, आर कितना है पच्चीस गुणे पच्चीस, ठीक। अब देखिए एक सौ पंद्रह चौके कट जाएगा क्या, ध्यान देखिए चार पंचे बीस, चार एक के चार, दो छह चार, ज्यादा हो जाएगा क्या प्यारे बच्चों, हाँ तो ये चार से नहीं कटेगा बल्कि आप दो से कटाइए, तो दो से कटाएंगे तो दो पंचे दस, एक बचा ना, दो से भी नहीं कटेगा। चलिए यहां से कटाते हैं, ये कटेगा एक सौ अस्सी आ जाएगा, ठीक। आगे ध्यान से देखिए, अब आपके सामने कितना आ गया, एक सौ अस्सी आ गए। अब हम करते क्या है, ग्यारह दूनी बाईस, तो ये नब्बे दूना कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी हो जाएगा। अब पांच से कटाएं, पांच दूनी दस, पांच दूनी दस, एक बचा पांच तिहाई पंद्रह हो जाएगा, और यहाँ आ जाएगा पांच एक के पांच, बचा चार, पांच अट्ठे चालीस, अट्ठारह आ जाएंगे। अब तो कुछ नहीं कट रहा है, तो नहीं कट रहा तो लिखिए तेईस गुणे ग्यारह गुणे पच्चीस गुणे पच्चीस गुणे पच्चीस गुणे पच्चीस, और नीचे कितना है अट्ठारह गुणे सात है। अब इन्हीं सबको आपको हल करना है। आप इन दोनों को गुणा भाग करेंगे तो मिला जुला के आएगा एक सौ अट्ठावन, कितना आएगा एक सौ अट्ठावन, एक सौ पच्चीस बटे एक सौ छब्बीस सेमी वर्ग। यही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। तो दो वाइपर के द्वारा साफ किए गए जो क्षेत्रफल है वो इसके क्या हो जाएंगे, बराबर होंगे। इस प्रकार आपका दसवां और ग्यारहवां दोनों कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम बातें करने वाले प्रश्न नंबर बारह की। अगला सवाल प्यारे बच्चों आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, क्या कह रहा है, जहाजों के समुद्र में जलस्तर के नीचे स्थित चट्टानों को चेतावनी देने के लिए एक लाइट हाउस अस्सी अंश के कोण वाले त्रिज्यखंड में सोलह दशमलव पांच किलोमीटर दूरी तक लाल रंग प्रकाश फैलता प्रकाश फैलाता है। यानी कहने का मतलब है कि ये कोई समुद्री जहाज मान लेते ऐसे है ना। अब यहां पर कोई एक क्या लगा हुआ है, एक क्या लगा हुआ लाइट हाउस लगा है, ये चेतावनी देता है। तो ये पानी के अंदर, पानी के अंदर इतनी दूरी तक सोलह दशमलव पांच किलोमीटर अंदर तक क्या करता है, प्रकाश को फैलाता है। तो समुद्र के उस भाग का क्या ज्ञात कीजिए, क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिससे जहाजों को चेतावनी दी जा सके। तो इतने का क्षेत्रफल, थीटा कितना दिया है, थीटा दिया है प्यारे बच्चों आपको अस्सी अंश, कितना दिया है अस्सी अंश। तो बिल्कुल हम लोग आराम से ज्ञात करेंगे, मिला जुला के ये एक त्रिज्यखंड नुमा प्रकाश को फैलाएगा। तो लिखेंगे जाल क्या पूछा था लास्ट में, आपके ऑप्शन में क्या पूछा था प्यारे बच्चों? लास्ट में पूछा था कि समुद्र के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसमें जहाजों को चेतावनी दी जा सके। तो हाँ, तो जहाज क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर। थीटा का मान कितना? अस्सी बटे तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बटे सात, आर कितना है? सोलह दशमलव पाँच गुणे सोलह दशमलव पाँच। ध्यान से देखिए, जीरो से जीरो कट गए हैं ना, फिर चार से कटाएंगे तो चार दूनी आठ, चार नौई छत्तीस, ठीक। अब आपके पास क्या है, ये ध्यान देखिए, पॉइंट कटाएंगे तो बटे दस, पॉइंट कटाएंगे तो बटे दस आ जाएगा, ठीक। ग्यारह दूनी बाईस तो पांच दूनी कितना हो जाएगा? दस हो जाएगा, ठीक। दो एक के दो, दो पंचे दस, ठीक। अब कुछ और, जैसे कि ये देखिए, पांच त्याई पंद्रह, एक बचा, पांच त्याई पंद्रह, फिर ये आगे तैतीस, तो मिला जुला के आपके पास क्या मिला है, ध्यान से देखिएगा, ग्यारह गुणे तैतीस गुणे तैतीस और नौ सते तिरसठ, भाग ग्यारह इनका गुणा कर दीजिए और तिरसठ से भाग दे दीजिए। प्यारे बच्चों, सबसे जब हम भाग उग दे देंगे तो एक सौ नवासी दशमलव नौ सात किलोमीटर आएगा, एक सौ नवासी दशमलव नौ सात किलोमीटर। गुणा करने के बाद जब भाग देंगे तब, ठीक। अब हम आगे बात करेंगे प्यारे बच्चों प्रश्न नंबर तेरह की। किसकी बात करेंगे? प्रश्न नंबर तेरह की। तब तक आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, फिर हम बातें करने वाले हैं प्रश्न नंबर तेरह की। तो गाइस ध्यान से देखिएगा, तेरह नंबर प्रश्न क्या कर रहा है, एक गोल मेज पोश पे छह समान डिजाइन बने हुए हैं। ये कोई गोल मेज पोश है जिसमें छह ठो समान डिजाइन बने हुए हैं, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। यदि मेज पोश की त्रिज्या कितनी है, अट्ठाईस सेंटीमीटर, यानी प्यारे बच्चों इस मोज, मेज पोश की जो त्रिज्या है वो कितना, अट्ठाईस सेंटीमीटर, यानी आपको त्रिज्या दिया है, त्रिज्या कितनी है, अट्ठाईस सेंटीमीटर है। आगे क्या कर रहा है, तो और जीरो दशमलव तीन पांच वर्ग मीटर, जीरो दशमलव पांच क्या कर रहा है, जीरो दशमलव तीन पांच प्रति वर्ग सेंटीमीटर की दर से इन डिजाइनों की बनाने की लागत बताइए। तो बिल्कुल सही जो प्रश्न है प्यारे बच्चों, यानी कह रहा है कि एक सेंटीमीटर स्क्वायर का जो लागत है वो कितना है, जीरो दशमलव तीन पांच रुपए। तो कह रहा है प्यारे बच्चों कि एक सेंटीमीटर स्क्वायर का लागत इतना है, तो आपको बताना है कि पूरे मेज पोस्ट को बनवाने में कितना खर्चा गया होगा। तो सबसे पहले हम मेज पोस्ट का क्षेत्रफल निकालेंगे, फिर उसके बाद ही कुछ निकाल पाएंगे लागत ना। तो मेज पोस्ट का क्षेत्रफल कैसे हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा।
मेज पोश का क्षेत्रफल। तो प्यारे बच्चों मेज पोश का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, छह ठो त्रिज्यखंड है बराबर बराबर, तो लिखेंगे छह गुणे माइनस क्या हो जाएगा, हम लोग जानते हैं कि ये वाला खंड निकल जाता है उसमें से, तो आ जाएगा एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा। ठीक, अब इसका भी होता है छह गुणे थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर माइनस एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा। इधर देखिए दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में कॉमन आर स्क्वायर है, तो यहाँ बच जाएगा थीटा बटे तीन सौ साठ पाई माइनस एक बटे दो साइन थीटा हो जाएगा। ठीक, अब ध्यान से चलिए वैल्यू रखते हैं सबकी। छह, आर का मान कितना है प्यारे बच्चों, अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस है, थीटा का मान कितना है पूरा साठ है, साठ बटे तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बटे सात माइनस एक बटे दो साइन साठ अंश हो जाएगा, थीटा का मान साठ है। देखिए साठ छक्के तीन सौ साठ हो जाएगा। ठीक, ध्यान से देखिएगा, अब छह गुणे अट्ठाईस गुणे यहाँ अट्ठाईस आ जाएगा, एक बटे छह बाईस बटे सात माइनस एक बटे दो साइन साठ अंश का मान होता है अंडर रूट तीन बटे दो। अंडर रूट तीन का मान हम वहां एक दशमलव सात तीन दो रखेंगे। क्या रखेंगे प्यारे बच्चों, एक दशमलव सात तीन दो। ठीक, और इनका गुणा कर देंगे। तो आइए ध्यान से देखते हैं, तो छह गुणे अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस कर देते हैं प्यारे बच्चों, छह गुणे अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस कर दें या तो चलिए करते हैं छह गुणे अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस, तो छह गुणे अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस करेंगे तो सैतालीस जीरो चार आएगा, सैतालीस जीरो चार, ठीक, सात छंगे बयालीस और बाईस इक्के, तो बाईस बटे कितना आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा। ठीक, माइनस यहाँ दो दूनी चार, अंडर रूट तीन बटे कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। ध्यान से देखिए कुछ कैंसिल होगा, ग्यारह दूनी बयालीस और ग्यारह दूनी बाईस, इक्कीस दूनी बयालीस, ये आ जाएगा। कितना आ जाएगा अब आपका सैतालीस जीरो चार, ठीक, बटे फिर यहाँ आ जाएगी ग्यारह बटे इक्कीस माइनस अंडर रूट तीन का मान आता है एक दशमलव सात तीन दो बटे कितना हो जाएगा चार। देखिए चार का गुणा यहाँ कर दो तो सैतालीस जीरो चार, चार का गुणा करोगे तो ग्यारह चौके चौवालीस माइनस इक्कीस का गुणा यहाँ कर दो तो एक दशमलव सात तीन दो गुणे इक्कीस तो छत्तीस दशमलव तीन सात दो आ जाएगा, छत्तीस दशमलव तीन सात दो।
तो चौवालीस में से घटा देंगे, चौवालीस माइनस छत्तीस दशमलव तीन सात दो, तो आएगा सात दशमलव छह दो आठ। तो सैतालीस जीरो चार गुणे आ जाएगा सात, सात दशमलव कितना, सात दशमलव छह दो आठ। तो प्यारे बच्चों इन दोनों का गुणा कर देते हैं, तो सैतालीस जीरो चार गुणे सात दशमलव छह दो आठ गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा पूरा, पैंतीस आठ सौ बयासी दशमलव एक एक दो, इतना क्षेत्रफल आएगा, इतना क्षेत्रफल आएगा। अब एक सेंटीमीटर स्क्वायर का लागत इतना है तो उतने का लागत कितना हो जाएगा, इसी में इसका गुणा कर देते हैं तो कुल लागत, कुल लागत कितना हो जाएगा, पैंतीस आठ सौ बयासी दशमलव एक एक दो गुणे जीरो दशमलव तीन पाँच। तो इन्हीं में हम गुणा कर देते हैं जीरो दशमलव तीन पाँच का, कितना आ जाएगा, बारह पाँच सौ अट्ठावन दशमलव सात तीन रुपया। तो इतने रुपए कुल लागत आएगा प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका ये जो सवाल था वो क्या होता है, कंप्लीट होता है प्यारे बच्चों। आपका जो इस अध्याय का सबसे लास्ट सवाल है जो कि ऑप्शनल है, वो आपके स्क्रीन पे इस समय दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कह रहा है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। कह रहा त्रिज्या आर वाले वृत्त के उस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण जो है, जिसका कोण पी डिग्री हो, जिसका कोण कितना होगा प्यारे बच्चों, पी डिग्री होगा। आर त्रिज्या वाले उस त्रिज्यखंड का क्या ज्ञात करना है, क्षेत्रफल ज्ञात करना है, जिसका, जिसका जो कोण है वो कितना है, पी डिग्री है। कितना है प्यारे बच्चों, पी डिग्री है। तो ध्यान से देखिए, यानी थीटा कितना है, पी डिग्री है, और त्रिज्या, त्रिज्या यानी स्मॉल are क्या है, कैपिटल आर है। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, तो त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल होता है उसका फार्मूला क्या होता है बताइए, थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर. थीटा का मान पी बटे तीन सौ साठ पाई, अब आर, आर के स्थान पे कैपिटल आर का स्क्वायर है। अब आपका क्षेत्रफल यही होता है, परंतु आप ऑप्शन में देखिए तो कोई भी ऐसा ऑप्शन आपके बुक में दिखाई ही नहीं पड़ रहा है। तो हम क्या करेंगे, जिस प्रकार का ऑप्शन है उस प्रकार इसको कन्वर्ट करेंगे। अब क्या करेंगे, अगर हम यही दो से गुणा और क्या कर दे, भाग कर दें, गुणा व भाग करने पर, तो जैसे ही गुणा करोगे तो दो पी बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, ठीक, बटे कितना हो जाएगा दो। तो भैया इनका गुणा कर दें तो आ जाएगा देखिए 360 का गुणा दो से कर दे तो आ जाएगा पी बटे सात सौ बीस टू पाई आर स्क्वायर. तो देखिए ये वाला ऑप्शन आपके बुक में मिल रहा होगा कहीं ना कहीं, तो वही ऑप्शन करेक्ट है। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार हम लोग फिलहाल हम लोगों का उत्तर यहाँ पर प्यारे बच्चों कंप्लीट होता है। ये इसलिए किया गया क्योंकि आपका ऑप्शन नहीं मैच कर रहा था, तो ऑप्शन को मैच कराने के लिए हम लोगों ने क्या किया कि वो प्रोसेस अपनाया। तो गाइज इस प्रकार आपका ये पूरा प्रश्नावली 12.2 पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गया है। काफी दिनों तक मैथ की क्लास कक्षा 10 की रुकी हुई थी प्यारे बच्चों, उसके लिए थोड़ा सा कष्ट हमको भी हुआ, कोई कोई कारण था इसकी वजह से क्लासेस रुकी हुई थी, परंतु अब आपका जो है लगातार क्लास आएंगी और बहुत जल्द ही गणित की क्लासेस समाप्त कर दी जाएंगी। साथ में अब आपको सेट भी सॉल्व करा के दिया जाएगा प्यारे बच्चों। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नई प्रश्नावली के साथ, तब तक के लिए आप वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए प्यारे बच्चों। Thank you all dear student. जय हिंद, जय भारत।